और अब रुख करेंगे अजमेर की ओर, जहां आपको बता दें कि अजमेर के किशनगढ़ की पॉर्श कॉलोनी में मंगलवार की रात करीब ढाई बजे चार लुटेरे मार्बल व्यवसायी के घर में जा घुसे। यहाँ परिवार के लोगों को डराने के लिए फायरिंग भी की गई और घर में मौजूद छह लोगों के हाथ पैर बांधकर उनके साथ मारपीट की गई। इसके बाद घर में रखे रुपए और नकदी लूटकर बदमाश फरार हो गए। जानकारी के अनुसार राधाकृष्ण विहार कॉलोनी में कार में सवार होकर ये चार लुटेरे मार्बल व्यवसायी संजय लखोटिया के घर में दरवाजा तोड़कर घुस पड़े। इस दौरान घर में मौजूद संजय के पिता सुरेश लखोटिया, उनकी मां, दादी, पत्नी और बेटे, साथ ही बोयर निवासी भांजे केशव गांधी के साथ भी मारपीट की गई। फिर उनके हाथ पैर रस्सियों से बांध दिए गए और इस दौरान फायरिंग कर दहशत भी फैलाई गई और घर में रखे लाखों की नकदी और जेवरात लूट ले गए। सीसीटीवी की और डीवीआर भी ये लुटेरे अपने साथ ले गए। इस दौरान आपको बता दें कि सीसीटीवी की डीवीआर भी वो अपने साथ ले गए हैं और पास में लगे अन्य कैमरों से लुटेरों की कार के आने जाने का फुटेज मिल गया है। मारपीट में घायल निवासी ने बताया है कि मार्बल सिटी हॉस्पिटल में भर्ती उन्हें कराया गया है और सूचना मिलने पर पुलिस के अधिकारी मौके पर पहुंच गए और मामले की पड़ताल की जा रही है। बताते चलें कि बदमाशों के वहां से निकलने के बाद घर वाले चिल्लाने लगे। इस पर उनकी आवाज सुनकर पड़ोसी वहां पहुंच गए और परिवार के सभी सदस्यों के हाथ पैर खोल दिए गए। उन्होंने पुलिस को भी पूरे मामले की जानकारी दी। इस दौरान सीओ सिटी भूपेंद्र शर्मा और मदनगंज थाना प्रभारी मनीष चारण सहित मदनगंज पुलिस मौके पर पहुंच गई और पास के ही लगे सीसीटीवी कैमरा में से चार लुटेरों को कार से आते और जाते हुए देखा गया। बताते चले कि बदमाशों के वहां से निकलने के बाद घर वाले भी चिल्लाने लगे और इसके आवाज सुनकर परिवार के सदस्यों को पड़ोसियों की मदद से छुड़ाया गया, जिसके बाद पुलिस को मामले की जानकारी दी गई। फिलहाल मामले में कार्रवाई की जा रही है और लुटेरों को पकड़ने की कोशिश में पुलिस जुट चुकी है। प्रदेश में पूरी क्षमता के साथ स्कूल खुलने के बाद अब बच्चों में कोरोना संक्रमण होने के मामले भी तेजी से बढ़ने लगे हैं। महापुरा स्थित जयश्री पेड़ीवाल अंतर्राष्ट्रीय स्कूल में मंगलवार को एक ही दिन में ग्यारहवीं के 12 बच्चे कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इनमें से 11 लड़के और एक लड़की है और एक बच्ची को छोड़कर सभी डे बोर्डिंग वाले दूसरे राज्यों के बच्चे हैं। ये 7 से 12 नवंबर के बीच स्कूल में आए थे, तब कोरोना जांच में नेगेटिव पाए गए थे। बच्चों की रिपोर्ट अब आई है, जबकि इनमें से दो बच्चे गुजरात के, एक यूपी और एक दिल्ली जा चुका है। स्कूल ने इनके परिवार को भी सूचित कर दिया है। बाकी आठ बच्चों को स्कूल में ही क्वारंटीन में रखा गया है। सभी एसिम्टोमेटिक हैं और बीमारी के कोई लक्षण इन बच्चों में नहीं पाए गए। लेकिन खतरा यह है कि यही नहीं, बच्चे बड़े कोरोना करियर भी हो सकते हैं। बताते चलें, जहां भी ये बच्चे जाएंगे दूसरों को संक्रमित कर सकते हैं। 22 दिन में राजधानी की पांच स्कूलों में 19 बच्चे कोरोना पॉजिटिव आ चुके हैं। साथ ही टीम ने इन बच्चों के संपर्क में आने वाले करीब तिरालीस स्कूल स्टाफ के सैंपल भी ले लिए हैं। इनकी रिपोर्ट बुधवार शाम तक आने की संभावना बताई जा रही है। साथ ही आपको बता दें कि पेरेंट्स वेलफेयर सोसाइटी के संयोजक दिनेश कावंट ने कहा है कि हम सरकार से लगातार ऑनलाइन कक्षाओं का विकल्प देने की मांग कर रहे हैं। सरकार ने लापरवाही बरतते हुए पहले तो 100 प्रतिशत क्षमता के साथ स्कूल खोलने का आदेश जारी कर दिया और इसके बाद निजी स्कूल में ऑनलाइन कक्षाएं बंद कर अभिभावकों के लिए परेशानी खड़ी कर दी है। बढ़ेंगे जोधपुर की ओर, जहां पर आपको बता दें कि जोधपुर के जिले में चौरड़िया गांव में आपसी विवाद को लेकर दो भाइयों के बीच आपस में मारपीट हो गई। बता दें चले कि मंगलवार की देर रात ये खूनी संघर्ष हुआ, जहां पर एक की मौत हो गई है। दोनों भाइयों ने एक दूसरे पर लाठी से वार किया और एक दूसरे पर लगातार हमले करते गए। इस दौरान एक भाई के सर में चोट लगने की वजह से वो वहीं गिर पड़ा। हत्या करने वाले भाई को पुलिस ने फिलहाल पकड़ लिया है और पुलिस के अनुसार चौरड़िया गांव के पेप सिंह और कल्याण सिंह के बीच कल देर रात को किसी बात को लेकर ये विवाद हो गया। तकरार बढ़ने पर कल्याण सिंह ने लाठी लेकर पेप सिंह पर हमला बोल दिया और बचाव में पेप सिंह ने भी लाठी उठा ली। दोनों के बीच हुए संघर्ष के दौरान पेप सिंह के सर में लाठी का जोरदार प्रहार हुआ और इससे उसका सर फट गया। इसकी वजह से तेज खून बहने लगा और ज्यादा खून बहने की वजह से उस शख्स की मौत हो गई। आपको बता दें कि हत्या के बाद से ही परिजनों के आरोप के बाद पुलिस ने कार्रवाई की और आरोपी भाई को गिरफ्तार कर लिया है और साथ ही उसे हिरासत में लेकर पूछताछ भी शुरू की। वहीं आपको बता दें कि शव को देचू के अस्पताल में मॉर्चुरी में फिलहाल रखवाया गया है।